तो शब्दों के इस प्रकार से, यानी इस प्रकार बाहर जाने और अन्य अनेक भाषाओं के शब्दों के आने से ही हमारी भाषा समृद्ध होती है। ये जो शब्द है, इनके इस प्रकार बाहर जाने, यानी दूसरी भाषा में घुल मिल जाना और अन्य अनेक भाषाओं के शब्दों के आने से, बाकी भी भाषा ऐसी होती है जिनके शब्द हमारी भाषा में आते हैं, आने से हमारी भाषा और समृद्ध होती है। विशेषतः वे शब्द जिनके लिए हमारे पास प्रतिशब्द नहीं होते हैं, यानी पर्यायी शब्द नहीं होते हमारे लिए। ऐसे हजारों शब्द जो अंग्रेजी, पुर्तगाली, अरबी, फारसी से आए हैं, उन्हें आने दीजिए। ऐसे जो शब्द है उन्हें आने दीजिए, क्योंकि उनसे ही हमारी भाषा जो है वो समृद्ध होती है। जैसे brush, rail, pencil, radio, car, scooter, station आदि। ये जो शब्द है, ये इन शब्दों का इस्तेमाल हम रोज़ करते हैं, पर हम इन्हें वैसे ही बोलते हैं। ब्रश को ब्रश बोलते हैं, रेल को रेल बोलते हैं, pencil, radio, car, scooter, station आदि। परंतु जिन शब्दों के लिए हमारे पास सुंदर शब्द है, अब इस भाषा इस शब्दों के लिए नहीं है, ऐसा नहीं है, है लेकिन हम हमें इतनी आदत हो गई है कि हम उन शब्दों का प्रयोग वैसे ही करते हैं। लेकिन जिन शब्दों के लिए हमारे पास सुंदर शब्द है, उनके लिए अन्य भाषाओं के शब्दों का उपयोग नहीं होना चाहिए। सूर्य नारायण जी रणसुभे कहते हैं कि कुछ शब्द ऐसे हैं जिनके लिए हमारे पास सुंदर शब्द है, उनके लिए अन्य भाषाओं के शब्दों का उपयोग हमें नहीं करना चाहिए। अब कौन से शब्द है वो देखो, हमारे पास माँ के लिए, पिता के लिए सुंदर शब्द है, जैसे माई, अम्मा, बाबा, अक्का, अन्ना, दादा, बापू आदि। अब उन्हें छोड़ मम्मी, डैडी कहना अपनी भाषा के सुंदर शब्दों को अपमानित करना है। सही बात है। माँ शब्द में सारा संसार है। जब कोई बच्चा अपनी माँ को आवाज़ देता है माँ, तो हमें बहुत सुंदर लगता है, पर उसी जगह मम्मी कहता है। अब मम्मी कहते वक्त मम्मी भी नहीं कहते, कुछ बच्चे मम्मी कहते हैं, मॉम कहते हैं, है ना। अब उसके लिए हमारे पास पर्यायी शब्द है ना, माई बोलो, अम्मा बोलो, कितना अच्छा लगता है। उसी तरह पिता के लिए पॉप, अब आजकल लोग बोलते पॉप, पापा, अब ये तो अच्छा नहीं लगता है ना। लेखक का कहना है कि अगर हमारे पास इतने अच्छे शब्द हैं वो तो उनका प्रयोग हमें, हम क्यों नहीं करते हैं? है ना? पर हम, हमें शर्म आती है। दादा कहते हुए, बापू कहते हुए, अन्ना कहते हुए, बाबा कहते हुए हमें शर्म आती है। पर इसमें जो प्यार है, वो मॉम और डैड में नहीं है। तो इसीलिए जहाँ हमारे पास पर्यायी शब्द है तो इतने सुंदर शब्द है तो हमें उन्हीं शब्दों का इस्तेमाल, उन्हीं शब्दों का प्रयोग करना चाहिए। अब उन्हें छोड़ा हम मम्मी डैडी कहना अपनी भाषा के सुंदर शब्दों को अपमानित करना है। जब हम ऐसा बोलते हैं तो हमारी भाषा के जो सुंदर शब्द होते हैं, उन्हें हम अपमानित करते हैं। सुंदर शब्द जो है, वो यही है जिस, जो मैंने अभी पढ़े हैं। उसके बाद हमारे मुख से उच्चारित शब्द हमारे चरित्र, बुद्धिमत्ता, समझ और संस्कारों को दर्शाते हैं। हमारे मुख से उच्चारित शब्द हमारे चरित्र, बुद्धिमत्ता, समझ और संस्कारों को दर्शाते हैं। इसीलिए शब्दों के उच्चारण के पूर्व हमें सोचना चाहिए। कम से कम शब्दों में अर्थपूर्ण बोलना और लिखना एक कला है। बिल्कुल सही कहा है लेखक ने कि जब हम अपने मुख से कुछ शब्दों का उच्चारण करते हैं तो वो शब्द जो होते हैं वो हमारे कैरेक्टर को, हमारे चरित्र को, हमारी बुद्धि को, हमारे ज्ञान को, हमारे संस्कारों को दर्शाते हैं। जब कोई गंदे शब्दों का इस्तेमाल करता है, अच्छी तरह से नहीं बात करता है तो हम कहते हैं ना, ऐसे संस्कार दिए हैं तुम्हारे माता पिता ने तुम्हें। और सही बात है बच्चों, हमारे जो शब्द होते हैं ना, जो हम शब्दों का प्रयोग करते हैं, उनसे हमारे संस्कार पहचान में आते हैं और वो अपने सं, हमारे संस्कार को, संस्कारों को दर्शाते हैं। इसीलिए शब्दों के उच्चारण के पूर्व हमें सोचना चाहिए। जब भी कभी हम बोलते हैं, क्योंकि कहते हैं कि एक बार अगर मुंह से शब्द निकल जाए तो फिर वो वापस नहीं आता है। शब्द वही होते हैं, लेकिन उसका प्रयोग ठीक से करना चाहिए। कम से कम शब्दों में अर्थपूर्ण बोलना और लिखना एक कला है। कोई कोई लोगों को बहुत आदत होती है लंबा चौड़ा बात करने की, कोई पॉइंट छोटा रहता है लेकिन वो पूरी बात बताते हैं और अंत में उस मुद्दे पर आते हैं। लेकिन कम से कम शब्दों में अर्थपूर्ण बोलना और लिखना एक कला है और वो कला सब में नहीं होती है, बहुत कम लोगों में वो कला होती है। यह कला विविध पुस्तकों के वाचन से, परिश्रम से साध्य हो सकती है। मात्र एक गलत शब्द के उच्चारण से वर्षों की दोस्ती में दरार पड़ सकती है।
अब यह जो कला है कि कम शब्दों में अर्थपूर्ण बोलना, यह कला विविध पुस्तक के वाचन से, जितना हम वाचन करेंगे उतना हमारा ज्ञान बढ़ेगा और उतनी बातें हमें समझ में आएगी। परिश्रम से साध्य हो सकती है। परिश्रम क्या करना है इसके लिए? दिन भर काम करना है क्या? नहीं, यही परिश्रम है। पुस्तकों का वाचन करो, उसमें जो जो कठिन शब्द है उन्हें निकालो, उनका अर्थ अपने शब्दकोश में ढूंढो। रोज़ हिंदी के कठिन दस शब्द अपने कॉपी में लिखो, शब्दकोश से ढूंढकर। जितने शब्द तुम्हारे पास रहेंगे, जितनी शब्द संपदा तुम्हारी अच्छी रहेंगी, उतनी ही तुम्हें आगे जाकर वो बात बहुत आसान होगी जब तुम निबंध लिखोगे। जितने शब्द हमारे पास होते हैं ना, उतना हम अच्छे से बोल सकते हैं, लेकिन जो भाषा हम सीख रहे हैं उसकी शब्द संपदा ही हमारे पास नहीं है तो कुछ फ़ायदा नहीं है। तो यह कला विविध पुस्तकों के वाचन से, परिश्रम से साध्य हो सकती है। मात्र एक गलत शब्द के उच्चारण से वर्षों की दोस्ती में दरार पड़ सकती है। कोई भी नाता, जैसे मैंने आपको पिछली तासिका में बताया था कि कोई भी नाता जो होता है वो विश्वास की बुनियाद पर होता है और हमें हमारे दोस्त पर बहुत विश्वास होता है। हम उसे हमारे दिल की सारी बातें बता देते हैं, हमेशा उसके साथ अच्छी बात करते हैं, अच्छे शब्दों का इस्तेमाल उसके साथ करते हैं, अच्छे शब्द का प्रयोग करते हैं। लेकिन कभी कभार अगर एक आधा गलत शब्द हमारे मुंह से निकल गया तो वर्षों की दोस्ती में दरार पड़ सकती है। देखो बच्चों, लोग अच्छी बातें ध्यान में नहीं रखते, लेकिन बुरा ज़रूर ध्यान में रखते हैं। तुम दस काम अच्छे करोगे तो कोई नहीं बोलेगा, लेकिन अगर एक काम तुम्हारे हाथ से बिगड़ता है तो उस काम को दस बार लोग दोहराते हैं। इसीलिए खुद को शत प्रतिशत साबित करने की कोशिश करो। अब किस समय, किसके सामने, किस प्रकार से, किस प्रकार के शब्दों का प्रयोग करना चाहिए, इसे अनुभव, मार्गदर्शन, वाचन और संस्कारों द्वारा ही सीखा जा सकता है। किसके सामने कैसा बोलना चाहिए? अब आप बोलोगे तो बोलते तो सबके सामने सेम है मैडम हम लोग। नहीं, हम हमारे मित्र के साथ अलग बोलते हैं। जब हमसे छोटे लोग होते हैं उनके साथ हम अलग बातचीत करते हैं, हमसे बड़े होते हैं उनसे अलग, हम उम्र जो होते हैं उनसे अलग। कोई बच्चा अगर हमें दिखाई देता है तो हम उसे तुरंत हमारे बोलने का ये बदल जाता है, अले अले कितने प्याले हो तुम, क्या नाम है तुम्हारा, ऐसे तुरंत हम बोलते हैं ये छोटे बच्चों के साथ। लेकिन अगर हमारा मित्र रहा तो हम एक अलग ही उसके साथ पेश आते हैं। बहुत दिन हो गए हम कहीं बाहर नहीं गए, हम बाहर जाएंगे या हम दोनों क्यों ना मिलकर पढ़ाई करेंगे। ये जो निबंध का टॉपिक मैडम ने हमको दिया है, इस पर हम दोनों मिलकर सोच विचार करेंगे।
हमारे, हमसे बड़े जो होते हैं, उनके साथ हम आदरयुक्त शब्दों का इस्तेमाल करते हैं कभी भी, है ना? तो किस समय, किसके सामने, किस प्रकार के शब्दों का प्रयोग करना चाहिए, इसे अनुभव, मार्गदर्शन, वाचन और संस्कारों द्वारा सीखा जाता है। एक्सपीरियंस जो होता है, अनुभव बहुत बड़ी बात होती है बेटा। जितना अनुभव हमारे साथ होता है ना, उतने ही हम और निखरते जाते हैं। मार्गदर्शन, गाइडेंस जिसे हम कहते हैं, जो हमारे माता पिता हमें देते हैं, हमारे गुरुजन हमें देते हैं। और वाचन, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि जितना वाचन करोगे उतनी तुम्हारी शब्द संपदा और अच्छी होगी, और संस्कार तो हमारे अच्छे ही हैं। तो इस तरह अनुभव, मार्गदर्शन, वाचन और संस्कारों द्वारा ही ये बातें सीख सकते हैं। सुंदर, उपयुक्त और अर्थमय शब्दों से जो वाक्य परीक्षा में लिखे जाते हैं, उस कारण ही अच्छी श्रेणी प्राप्त होती है। अनाप शनाप शब्दों का प्रयोग हमेशा हानिकारक होता है। अब जब हम हमारी परीक्षा होती है तो हमें प्रश्न का उत्तर आता है, ज़रूर आता है, लेकिन कभी कभार ऐसा होता है कि उसे हम ठीक से, कोई कोई लोग ऐसे होते हैं जो उसे ठीक से नहीं लिख पाते हैं, वाक्य को सही तरीके से नहीं लिख पाते हैं, तो उसके अंक थोड़े कम हो जाते हैं। लेकिन सुंदर, उपयुक्त और अर्थमय शब्दों से जो वाक्य परीक्षा में हम लिखते हैं, बहुत लोगों की लिखावट बहुत सुंदर होती है और उत्तर जो है प्रश्न का वो बिल्कुल वैसे के वैसे सुंदर लिखावट में और अर्थ में लिखते हैं, तो उन्हें अच्छी श्रेणी प्राप्त होती है। अब अच्छी श्रेणी प्राप्त करने के लिए ये मेहनत तो हमें करनी ही पड़ेगी, है ना। अनाप शनाप शब्दों का प्रयोग हमेशा हानिकारक होता है। जब हम उल्टी सीधी बात करते हैं ना किसी के साथ, तो वो हमेशा हमारे लिए हानिकारक ही होता है। अनाप शनाप यानी उल्टी सीधी बात करना, तो उल्टी सीधी बात करना यानी अनाप शनाप शब्दों का प्रयोग हमेशा हानिकारक होता है, इसलिए ऐसे शब्दों का प्रयोग हमें नहीं करना चाहिए।